Hello everyone, my name is Mrs N Smith. Welcome to YouTube channel Lalbagh Girl's Inter College से subject home science class 10th के लिए। बच्चों, हम आपको फोर्थ चैप्टर लेके चल रहे थे, गृह सज्जा। उसमें हमने आपको पाँच छः लेक्चर्स में बताया था और आज हम आपको बताएँगे कि फर्नीचर के प्रकार क्या हैं। इससे पहले जो लेक्चर था उसमें मैंने आपको फर्नीचर खरीदते समय किन किन बातों का हमें विशेष ध्यान रखना चाहिए ये बताया था और आज हम बताएँगे कि फर्नीचर कितने प्रकार के होते हैं। फर्नीचर कई प्रकार के होते हैं, यहाँ हम आपको आठ फर्नीचर के बारे में बताएँगे। तो सबसे पहला फर्नीचर है हमारा लकड़ी का फर्नीचर, दूसरा है बेंत वाला फर्नीचर, धातु का फर्नीचर, धातु मतलब होता है लोहा या एल्युमिनियम का फर्नीचर, थर्ड है, फोर्थ है हमारा प्लास्टिक का फर्नीचर, और फाइव है हमारा सनमाइका युक्त फर्नीचर, सिक्स है रैक्सीन युक्त गद्देदार फर्नीचर, और सेवेंथ है फोल्डिंग फर्नीचर, और एट है हमारा लास्ट एंड एट जो है वो है काम चलाऊ फर्नीचर। तो बच्चों, आज हम सबसे पहले आपको बताएँगे कि लकड़ी का फर्नीचर। पारस्परिक रूप से घरों में लकड़ी से निर्मित फर्नीचर ही प्रयोग किया जाता है। और फर्नीचर का है से लकड़ी के फर्नीचर कौन सी लकड़ी से बनता है? शीशम की लकड़ी से, देवदार की, देवदार, टीक, जामुन आदि की लकड़ी से फर्नीचर तैयार किया जाता है। इसका फर्नीचर जो होता है वो कैसा होता है? मजबूत होता है। आजकल तो वनस्पति जन्य कच्ची सामग्री से प्लाईवुड भी तैयार की जाती है और इससे भी भिन्न भिन्न प्रकार के फर्नीचर तैयार किए जाते हैं। लकड़ी के फर्नीचर की शोभा को बढ़ाने के लिए हम उसमें वार्निशिंग या पेंट का इस्तेमाल करते हैं। ये हमारा हो गया पहला फर्नीचर। दूसरा फर्नीचर हमने आपको बताया है बेंत निर्मित फर्नीचर। बेंत का फर्नीचर जो होता है वो बांस की लकड़ी का होता है। बेंत भी वनस्पति सामग्री होने वाली सामग्री है और ये बांस जैसी होती है, बांस का फर्नीचर होता है जो कि जंगलों में पाया जाता है। और इन क्षेत्रों में, ये क्षेत्र जो होते हैं आदिवासी लोग बेंत से बहुत सारा फर्नीचर बनाते हैं। बेंत द्वारा बनाया गया फर्नीचर हल्का होता है, सुंदर व उपयोगी होता है, जैसे कहीं भी हम उठा के उस फर्नीचर को रख सकते हैं, परंतु ये अधिक मजबूत और टिकाऊ नहीं होता है। सुंदर तो होता है, हल्का भी होता है बेंत का फर्नीचर, लेकिन ये मजबूत और टिकाऊ नहीं होता है। थर्ड फर्नीचर है हमारा धातु से निर्मित फर्नीचर। आजकल फर्नीचर विभिन्न धातुओं के से तैयार किए जाते हैं। इनमें लोहे तथा एल्युमिनियम से फर्नीचर मुख्य हैं। लोहे का, लोहे से बना फर्नीचर भारी तथा एल्युमिनियम से बना हुआ फर्नीचर हल्का होता है। लोहे के फर्नीचर पर पेंट अथवा क्रोम पॉलिश करवानी अनिवार्य होती है। धातु का फर्नीचर मजबूत तथा टिकाऊ होता है, दीमक तथा घुन लगने की आशंका नहीं होती है। फोर्थ फर्नीचर है हमारा प्लास्टिक का फर्नीचर।
ज़्यादातर देखिए आपको घरों में प्लास्टिक की चेयर ज़रूर मिलेंगी, है ना? तो प्लास्टिक से बनाया जाता है फर्नीचर, जबकि कुछ फर्नीचर प्लास्टिक या धातु मिक्स होता है। आजकल प्लास्टिक की कुर्सियाँ, मेज, स्टूल, रैक आदि लोग लोकप्रिय बहुत हो रहे हैं। प्लास्टिक का फर्नीचर हल्का और सुंदर होता है। इस पर किसी प्रकार की पॉलिश पेंट की आवश्यकता नहीं होती। गंदा होने पर इसको सरलता से साफ किया जा सकता है। तो बच्चों, आज हमने आपको फर्नीचर के चार पॉइंट बताए हैं। कौन कौन सा फर्नीचर बताया हमने आज आपको? लकड़ी का फर्नीचर, बेंत निर्मित फर्नीचर और धातु निर्मित फर्नीचर और प्लास्टिक का फर्नीचर। अब चार के बाकी नेक्स्ट लेक्चर में हम आपको फर्नीचर के बारे में बताएँगे। तब तक के लिए thank you so much.